हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे से होंगे। दोस्तों, आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप Telemoney से अगर किसी को पैसा भेजना चाहते हैं तो आप उस beneficiary को Telemoney में कैसे ऐड करिएगा, ऐड करने के बाद आप उसे पैसा कैसे ट्रांसफ़र करिएगा। तो ये सारी बातें आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो चलिए आज देरी नहीं करते, शुरू करते हैं आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो यूज़फुल लगता है तो लाइक करें, share करें और आगे भी इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव यूज़फुल वीडियो देखने के लिए चैनल को ज़रूर subscribe कर लें। तो अभी आपको मैं ले चलता हूँ अपने मोबाइल स्क्रीन पर और मैं आपको बताऊँगा स्टेप बाय स्टेप कि आप किसी beneficiary को Telemoney में कैसे ऐड करके आप उसे पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो चलिए फिर आइए देखते हैं।
ओके दोस्तों, अभी मैं Telemoney एप्लीकेशन लॉगिन कर लेता हूँ। दोस्तों, आप जिसे पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं उसका Bank account add करने के लिए आपको यहाँ ऐड beneficiary पर क्लिक करना है। जैसे इंटरनेशनल ट्रांसफ़र करना है तो इसके लिए आपको यहाँ इंटरनेशनल अकाउंट पर क्लिक करना है। अभी कंट्री पर क्लिक करें। अब आपको यहाँ पर अपना कंट्री सेलेक्ट कर लेना है, तो यहाँ पर मैं अभी इंडिया सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद करेंसी पर क्लिक करके इंडियन रुपीस को सेलेक्ट करना है। इसी तरह से आप भी अपना कंट्री का करेंसी सेलेक्ट कर लें। अब दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आपको अपने बैंक का स्विफ्ट कोड इंटर करना है। अगर आपको अपने बैंक का स्विफ्ट कोड नहीं मालूम है तो आप अपने सिटी का आपका जो बैंक है उसका भी स्विफ्ट कोड इंटर कर सकते हैं। अगर आपको ये भी नहीं मालूम है तो आप नेट पर सर्च करके अपना बैंक का स्विफ्ट कोड मालूम कर सकते हैं। इसके बाद Bank account का आईएफएससी नंबर और अकाउंट नंबर आपको तो मालूम ही होगा, तो आपको उस नंबर को इंटर कर देना है। इसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर beneficiary का फुल नेम, मतलब कि Bank account में जो फुल नेम है उसे यहाँ पर इंटर करना है। इसके बाद है शॉर्ट नेम, इसका कोई छोटा सा नाम यहाँ पर इंटर कर दें, एड्रेस और रिलेशनशिप, ये सारा डिटेल्स इंटर करने के बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर दें। अब यहाँ पर आप एक बार अच्छे से अपना अकाउंट डिटेल्स चेक कर लें। चेक करने के बाद यहाँ पर टिक आउट करके कंफर्म पर क्लिक कर दें। अब आपके anbbank या Telemoney रजिस्ट्रेशन मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर इंटर करके कंफर्म पर क्लिक कर दें। अब दोस्तों यहाँ पर आपको थोड़ा वेट करना, अभी आपके पास में बैंक की तरफ से कॉल आएगा और आपसे कॉल में beneficiary कंफर्म करने के लिए जितना नंबर प्रेस करने के लिए कहा जाए आपको उस नंबर को प्रेस कर देना है। और इसके बाद Telemoney में आपका beneficiary सक्सेसफुल ऐड हो जाएगा। और आप यहाँ पर देख रहे हैं दोस्तों कि मेरा भी beneficiary ऐड हो चुका है। अब मैं इसे आसानी से पैसा ट्रांसफ़र कर सकता हूँ, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होगा।